आज हम water vascular system के बारे में पढ़ेंगे, जो कि तारा मछली में पाया जाता है। तारा मछली इकाइनोडर्मेटा का जीव है, जिसमें एक विशेष तरह का तंत्र पाया जाता है, जिसे जल संवहनी तंत्र कहते हैं। ये जल संवहनी तंत्र जो है, वो इसके लोकोमोशन में हेल्प करता है। यह water vascular system coelom का ही एक रूपांतरित भाग होता है, जो कैनाल से मिलकर के एक तंत्र बनाता है। इसकी जो भित्ति होती है वो मस्कुलर होती है और अंदर की तरफ से ये सिलिएटेड होती है। जल संवहनी तंत्र का हम Star fish में अध्ययन करेंगे। Star fish में जैसा कि डायग्राम में दिखाई दे रहा है, दो सतह पाई जाती है। एक सतह पर मुख पाया जाता है, जिसे ओरल सरफेस या मुख्य तल कहते हैं। इसके विपरीत भाग पर गुदा पाई जाती है, जिसे एबोरल सरफेस या अपमुख्य सतह कहते हैं। जल संवहनी तंत्र का जो अधिकांश भाग होता है वो आंतरिक होता है, मतलब पूरा सिस्टम अंदर की ओर एनिमल की बॉडी में पाया जाता है। इसका प्रारंभिक भाग जो होता है वो अपमुख्य सतह पर होता है, जिसे प्ररंध्रक या मेड्रिपोराइट कहते हैं। ओरल सरफेस या मुख्य तल पर ट्यूब फिट के सकर्स पाए जाते हैं। तो सकर्स और मेड्रिपोराइट बाहर की तरफ होते हैं, बाकी इसका पूरा भाग अंदर की ओर पाया जाता है। इसके संवहनी तंत्र को आठ भागों में बांटा गया है। फर्स्ट है मेड्रिपोराइट या प्ररंध्रक। डायग्राम में एनिमल की स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, जिसमें इसकी फाइव आर्म है। ओरल सरफेस की तरफ माउथ है और एबोरल सरफेस की तरफ इसमें गुदा पाई जाती है, जिसकी तरफ की मेड्रिपोराइट प्रेजेंट है। तो ए डायग्राम जो है वो एबोरल सरफेस का है और बी डायग्राम ओरल सरफेस का है। फर्स्ट हम पढ़ेंगे मेड्रिपोराइट के बारे में। मेड्रिपोराइट एक ओपनिंग होती है जो एबोरल सरफेस की तरफ पाई जाती है। यह एक मोटी सी संरचना होती है सर्कुलर होती है और इसमें कैलकेरियस प्लेट्स पाई जाती है, जो सेंट्रल डिस्क के एबोरल सरफेस या अपमुख्य सतह पर पाई जाती है। मैड्रिपोराइट जो है सेंट्रल डिस्क से थोड़ा हट करके होता है, जो दो भुजा होती है या जो आर्म्स होती है उनके बीच में ये स्थित होता है। तो उन दोनों भुजाओं को हम बाईवियम या द्विभुजिका कहते हैं। बाकी जो तीन भुजाएँ हैं जिसको हम ट्राइवियम या त्रिभुजिका कहते हैं। मैड्रिपोराइट एक बटन की तरह दिखाई देता है जिसमें कई सारे छोटी-छोटी खांचे होती हैं। ये मैड्रिपोराइट के स्ट्रक्चर है। ये जो छोटी-छोटी खांचे होती हैं उसमें से कई पोर्स निकले होते हैं जिनकी संख्या करीब 250 के करीब होती है। ये पोर एक पोर कैनाल में खुलते हैं। ए डायग्राम जो है वो मैड्रिपोराइट का दिखाई दे रहा है जिसमें ये अंदर की ओर ग्रूव्स और रिजेस दिखाई दे रही हैं। ये रिजेस पोर कैनाल्स में पोर के द्वारा खुलती है जिनकी संख्या करीब 250 के करीब होती है और पोर कैनाल्स फिर कलेक्टिंग कैनाल्स का निर्माण करती है। डायग्राम में ऊपर की ओर कलेक्टिंग कैनाल्स दिखाई दे रही है। कलेक्टिंग कैनाल्स लास्ट में मैड्रिपोराइट के नीचे एक एम्पुला में खुलती है। एम्पुला में एक स्टोन कैनाल होती है जिससे कि एम्पुला और स्टोन कैनाल आपस में जुड़े हुए रहते हैं। इस स्टोन कैनाल को मैड्रिपोराइट कैनाल भी कहते हैं। यह एस के आकार की होती है जो ओरल सरफेस के चारों ओर एक रिंग कैनाल में खुलती है। नेक्स्ट डायग्राम जब हम दिखाएँगे तो उसमें हमें रिंग कैनाल दिखाई देगी। तो मैड्रिपोराइट कैनाल या स्टोन कैनाल जो है वो रिंग कैनाल में खुलती है। इसके अंदर की ओर कैलकेरियस रिंग्स पाई जाती हैं जिसकी वजह से इसमें चूने का जमाव दिखाई देता है, इसलिए इसे स्टोन कैनाल भी कहते हैं। स्टोन कैनाल इसका नाम इसीलिए रखा गया है क्योंकि कैलकेरियस लेयर्स की वजह से ये इस तरह से दिखाई देती है। इसके अंदर की ओर जो सेल्स होती हैं उनमें सीलिया या फ्लैजला पाए जाते हैं जो जल को अंदर की तरफ खींचते हैं।
जो एक शिशु Star fish होती है उसमें स्टोन कैनाल बिल्कुल सरल ट्यूब की तरह होती है, किंतु जैसे जैसे Star fish की एज बढ़ती जाती है वैसे वैसे इसके ये जो ल्यूमन है या अवकाशिका है उसमें रिजेस और ये कॉइल्ड रूप में इसमें दो लेमिला का विकास हो जाता है जो नीचे की ओर एक्सियल साइनस है उसमें दिखाई दे रही है। इनमें जो दो में डिवाइड होती है इसमें यह है कि एक में कैनाल में पानी नीचे से ऊपर की ओर जाता है और दूसरी कैनाल में पानी ऊपर से नीचे की ओर आ सकता है। स्टोन कैनाल एक्सियल साइनस या अक्षीय कोटर में स्थित होती है जिसमें एक एक्सियल ग्लैंड पाई जाती है। यह पूरी स्ट्रक्चर जो है वो एक्सियल कॉम्प्लेक्स कहलाती है। नेक्स्ट है रिंग कैनाल। ये आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है जिसमें पूरा बीच की में एक सेंट्रल डिस्क है, सेंट्रल डिस्क स्टोन कैनाल है, रिंग कैनाल है, रेडियल कैनाल है, लेटरल कैनाल है और ये ट्यूब फिट की स्ट्रक्चर दिखाई देती है। रिंग कैनाल पेंटारेमस होती है या पंचभुजाकार नाल होती है जो ईसोफेगस या ग्रसिका के चारों ओर एक रिंग के स्ट्रक्चर में पाई जाती है। Water vascular system में इस कैनाल को अलग-अलग नाम से भी जाना जाता है। कई इसे वाटर रिंग बोलते हैं, कई water vascular रिंग बोलते हैं और कई इसको ईसोफेगस के चारों ओर होने की वजह से सरकम इसोफेजियल कैनाल्स भी कहते हैं। इस सरकम इसोफेजियल कैनाल्स की जो अवकाशिका या ल्यूमन होती है वो Star fish की अलग-अलग स्पीसीज में अलग-अलग होती है। रिंग कैनाल रेडियल कैनाल के मध्य में इंटररेडियसली स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है। तो इस तरह से कुल पाँच इंटररेडियस स्ट्रक्चर इसमें पाई जाती है जो स्टर्न कैनाल से आकर के जुड़ जाती है। इस इंटररेडियस कैनाल पर अंदर की ओर एक जोड़ी लोब लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है जिसे टाइडमैन्स बॉडी बोलते हैं। जहाँ पर मैड्रिपोराइट या स्टोन कैनाल खुलती है वहाँ ये एक ही पाया जाता है। जैसा कि डायग्राम में दिखाई दे रहा है इनकी टोटल संख्या नौ होती है। हर रिंग कैनाल में ये दो दो हैं, जिस तरफ मैड्रिपोराइट होता है उस तरफ ये एक होता है। इसका नाम, इसके जो साइंटिस्ट थे एफ टाइडमैन, उनके ऊपर रखा गया है टाइडमैन बॉडीज़। इन्हें रेसिमोस ग्लैंड्स भी कहते हैं। इस तरह से इसमें कुल नाइन टाइडमैन बॉडीज़ पाई जाती हैं। इनकी उत्पत्ति फैगोसाइटिस सिलोमोसाइट्स से होती है। नेक्स्ट है पोलन वेसिकल्स। पोलन वेसिकल्स एक थैले के समान संरचनाएं होती है जिनकी संख्या एक से पाँच तक हो सकती है। ये पोलन वेसिकल कहलाते हैं। Star fish में ये अनुपस्थित होते हैं। Water vascular system में पोलन वेसिकल एक वाटर कलेक्शन सेंटर की तरह काम करते हैं और जल के जो प्रेशर होता है उसको नियंत्रण करने में अपनी भूमिका निभाते हैं। नेक्स्ट है रेडियल कैनाल। जो एनिमल्स की पांच भुजाएं होती हैं उन पांच भुजाओं में सेंट्रली एक एक रेडियल कैनाल स्थित होती है जो कि उसकी पूरी भुजा में लास्ट तक फैली रहती है। टर्मिनल टेंटिकल्स तक जाकर के ये ख़त्म होती है। रेडियल कैनाल में भी सीलिया पाई जाते हैं या सीलिएटेड होती है। रेडियल कैनाल से लिटरल कैनाल दोनों साइड की तरफ निकलती है। लिटरल कैनाल लेफ्ट और राइट साइड में निकली हुई दिखाई दे रही है जो रोज़ में या पंक्ति में स्थित होती है। लिटरल कैनाल की एक पंक्ति लंबी होती है और दूसरी थोड़ी छोटी होती है। तो ये अल्टरनेट इसका अरेंजमेंट होता है जिसमें दाएं और बाएं जो लेफ्ट और राइट की कैनाल्स है वो आमने सामने नहीं होती है। एक तरफ छोटी कैनाल्स होती है, एक तरफ बड़ी कैनाल्स अरेंज रहती हैं। इन लेटरल कैनाल्स में वाल्व्स मिलते हैं जिससे कि पानी रेडियल कैनाल से होके लेटरल कैनाल में जाता है और लेटरल कैनाल से एम्पुला में जाता है। तो यह एक तरफ एक गेट की तरह कार्य करती है। नेक्स्ट है ट्यूब फिट। ऊपर की तरफ डायग्राम में दिखाई दे रहा है एम्पुला, पोडियम और सकर्स, ये तीनों मिलकर के ट्यूब फिट का निर्माण करते हैं। प्रत्येक लेटरल कैनाल से एक गोल सी स्ट्रक्चर दिखाई देती है, जिस जो सबसे ऊपरी भाग होता है उसे हम एम्पुला कहते हैं। एम्पुला बॉडी के अंदर की ओर स्थित होता है और यह पोडियम में खुलता है। पोडियम एक लंबी सी स्ट्रक्चर है जो ओरल सरफेस की ओर निकली रहती है। इससे नीचे की ओर सकर्स पाए जाते हैं जो ओरल सरफेस से इसकी जो आर्म्स होती है उसमें से इसकी स्किन से बाहर निकलती के रहती है और इसकी लेयर जो है वो पेरिटोनियम की बनी होती है और इसमें कनेक्टिव टिश्यू और लॉन्गिट्यूडनल मसल्स पाई जाती हैं। पोडियम के एक और की जो मसल्स होती हैं वो संकुचित हो सकती है, जिससे कि ये इसके मूवमेंट में हेल्प करती हैं। ओरल सरफेस पर ट्यूब फिट्स जो होते हैं वो दो या चार पंक्तियों के अरेंजमेंट में दिखाई दे रहे हैं। एम्पुला डायग्राम में जो दिखाई दे रहा है एम्पुला पोडियम सकर्स, उसमें जो इसका अरेंजमेंट है लेटरल कैनाल के बाहर की तरफ, एक तरफ बड़े लेटरल कैनाल है, दूसरी तरफ छोटी अरेंजमेंट जो है वो किस तरह से दिख, दिखाई दे रहा है। ओरल ग्रूव में से ये दोनों और इसकी दो दो पंक्तियाँ दिखाई देती हैं। अब है water vascular system किस तरह से कार्य करता है या मैकेनिज्म। तो water vascular system या एम्बुलाक्रल सिस्टम जो होता है उसमें जल भरा रहता है। जो जल है वो इस एनिमल्स के लोकोमोशन या गमन में हेल्प करता है। इकाइनोडर्मेटा के अलावा इस तरह का सिस्टम किसी भी और फाइलम में नहीं पाया जाता है। जब एम्पुला की जो मसल्स है या पेशियां हैं जब सिकुड़ती है तो उसके कारण इसमें जो लिक्विड भरा होता है पानी के रूप में वो इसके पोडियम में चला जाता है और जो लेटरल कैनाल है उसका वाल्व जो है वो इसको लेटरल कैनाल में जाने से रोकता है। इनमें वाल्व जो होता है वो इसको वापस पानी को दूसरी तरफ जाने से रोकता है। इसमें जब पानी पोडियम की तरफ आता है तो उसमें जब प्रेशर डेवलप होता है तो इस पोडियम की लंबाई में वृद्धि हो जाती है और इसकी वृद्धि होने के कारण ये पोडियम सकर्स की सहायता से धरातल के संपर्क में आ जाता है और इसका जो चूसक होता है या सकर्स होता है उसका मध्य भाग सरफेस के संपर्क में आने की वजह से ये ऊपर की ओर उठ जाता है, जिससे इसमें एक वैक्यूम डेवलप हो जाता है और पोडियम आधार से दृढ़ता से चिपक जाता है। इसके कारण इसमें गति के दौरान ये फिसलने से बच जाता है। पोडियम की जो लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होती हैं, उनके सिकुड़ने से अंदर का जो तरल है वो वापस एम्पुला में चला जाता है और पोडियम वापस छोटा हो जाता है और सरफेस को सकर्स छोड़ देते हैं। इस तरह से एम्पुला के फिर नेक्स्ट जो रो है उसके एम्पुला में ये प्रोसेस होता है और इस तरह से एनिमल आगे की ओर मूवमेंट करते रहते हैं। इस तरह से ये जो मूवमेंट होता है वो इसकी ये जो आर्म्स होती हैं उसमें होता रहता है। इसके जो मूवमेंट होता है उस वक्त यह इस तरह से गति करता है कि इसकी पांच भुजाओं में से कोई दो भुजा ऊपर की ओर उठी रहेगी या दो भुजा नीचे रहेगी और तीन भुजाएं ऊपर उठी रहेगी, जिससे कि चूषक या सकर्स जो होते हैं वो अपना मजबूती से सरफेस को पकड़ के रखते हैं और एनिमल मूव करता रहता है। जब मोलस्का का सीपी, इसकी पहले वाले चैप्टर में भी आपको बताया गया है कि किस तरह से ये सीपी को खोल करके और उसको अपना फूड बनाता है। तो सीपी को ये अपने चूसक या सकर्स की मदद से इस तरह से मजबूती से पकड़ लेती है कि ये उस पर चढ़ जाती है और जो उसकी सीपी की एडक्टर मसल्स होती है उनको इतना खींचने की वजह से वो लूज़ हो जाती है और वो एनिमल बाहर की ओर आ जाता है, जिससे कि ये अपना डाइजेशन करता है। डाइजेशन वाले चैप्टर में आपको ये बताया गया है। तो इस तरह से water vascular system जो है इसके गमन में सहायता करता है और गमन जो है वो ट्यूब फिट के द्वारा होता है और ट्यूब फिट में जो है हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर बना रहता है, जिससे कि एनिमल मूव करता है। Thank you.